आप सभी का स्वागत है CMA Shakti YouTube channel पे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे तीन पॉइंट के ऊपर। सबसे पहला हमारा जो पॉइंट होने वाला है वो है result डेट को लेकर। सेकंड पॉइंट, थर्ड पॉइंट आपको साथ ही में वीडियो के साथ साथ ही पता चल जाएगा, बट हाँ, इन इस वाले पॉइंट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो दो पॉइंट हैं। तो वीडियो को चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बात कर ले रहा हूँ पहले पॉइंट की। पहला पॉइंट हमारा जो है वो है result डेट आने तक हमें अपने आप को कैसे काम रखना है। काफ़ी सारे लोग को इशू दिमाग में ये चल रहा है कि यार मतलब result जब तक नहीं आ रहा क्या करें, पढ़ाई करें कि ना करें, अगर मान लो पास हो गया तो फिर आगे का ट्रेनिंग स्टार्ट करनी है, ट्रेनिंग कहाँ से करें, कैसे करें, या अगर मान लो पास नहीं हुए तब क्या करना है। तो इस चीज़ के लिए सबसे पहले मैं आपको छोटी सी चीज़ बता दे रहा हूँ कि पहले अपने दिमाग से भ्रम निकाल दो कि तुम्हें result आने तक का पढ़ाई बंद रखनी है या पास हो जाओगे या फेल हो जाओगे। इस चीज़ को बिल्कुल साइड में रखो। अभी मिनिमम मुझे लगता है कि आपके पास अगर आप कुछ भी पढ़ाई नहीं करो फिर भी अगर सही से आप पढ़ोगे तो सोलह सत्रह घंटे घंटे की आप एफिशिएंटली स्टडी टाइम निकाल सकते हो। तो पहले उस पर फोकस करो कि पढ़ाई पे अभी चिल करो यार। अभी देखो पढ़ाई को छोड़ोगे तो दिक्कत होगी, क्योंकि मान लो अगर फेल हो गए तो फिर दिक्कत है, आपको एकदम से उठाना पड़ेगा। Result का भी डिप्रेशन, उसके ऊपर से पढ़ाई का भी प्रेशर कि यार बताओ मैं अभी मैंने पढ़ाई स्टार्ट नहीं करी। तो इसलिए सबसे पहले पढ़ाई को स्टार्ट रखो, अभी अपना आराम से चिल रहो, result जो होगा वो देखा जाएगा, ठीक है। उसमें आप ही नहीं एक ऐसे इंसान हो जो कि result का वेट कर रहे हो, हर कोई वेट कर रहा है। अब सेकंड वाले पॉइंट पे हम बात कर लेते हैं कि आखिरकार ICMAI ने नोटिफिकेशन में अपनी result डेट को क्या बताया हुआ है। तो आपको पता है कि अभी तक का ICMAI की तरफ से कोई भी नोटिफिकेशन निकाल के जो कि स्पेशली result डेट को लेकर कुछ अभी तक नहीं बताया गया है। वहाँ पे अभी बिल्कुल चुप चुप हैं वो लोग, वो कुछ अभी मेंशन नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी आप CMA की वेबसाइट को विजिट करते रहिए। इवन मैं खुद ही यूट्यूब चैनल पे अपने इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं आपको आके बता दूंगा कि कब result आपके आ गया, ठीक है। नेक्स्ट वाला पॉइंट जो हमारा है, result डेट आखिरकार कब तक की हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं और हमें क्या जो डेट शीट में बताया गया था वो result डेट का हमें उम्मीद करके उसी डेट तक का वेट करना है या नहीं करना है। तो इस चीज़ के लिए मैं डायरेक्टली क्लियर कर दे रहा हूँ आपका, जो आपको result date sorry date sheet में मेंशन करी गई थी सेवनटीन मार्च और आप आ, हाँ सेवनटीन्थ मार्च 2023, उसको ही लेकर आप एक्सपेक्टेड डेट चलिए, उसी के आसपास में भी आ सकता है और इवन ये भी हो सकता है कि आपको सेवनटीन मार्च को ही result आपका देखने को मिल जाए। तो CMA INTER वालों और CMA FINAL वालों, आप सभी लोग पढ़ाई को कंटिन्यू रखिए और result डेट जो है आपकी वो एक्सपेक्टेड, मैं भी यही अज्यूम करके चल रहा हूँ, हर वो टीचर, हर वो CMA स्टूडेंट यही जानता है अभी तक का 17 मार्च, तो 17 मार्च याद रखिए। आसपास 2-3 दिन इधर उधर हो सकता है, हालांकि इंस्टीट्यूट है कुछ कह भी नहीं सकते क्योंकि पिछली बार बहुत ज़्यादा डिले कर दिया था, लेकिन हम लोग अज्यूम यही करके चल रहे हैं कि 17 मार्च तक का रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। तो मे बी वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करके, साथ ही साथ मैंने इंस्टाग्राम पेज जो कि काफ़ी ज़्यादा पोस्ट है उस पर मैं कर रहा हूँ, कंटिन्यू मैं इस पर आ रहा हूँ, पोस्ट कर रहा हूँ, आपकी आपको नोट्स प्रोवाइड करता हूँ, आपको उससे रिलेटेड किसी भी तरह की क्वेरी आप डीएम करिए, मैं उसका रिप्लाई करता हूँ टाइम टू टाइम। हर चीज़ आपको प्रॉपर गाइडेंस दे रहा हूँ। आप जल्दी से उस पेज को भी जाके फॉलो करिए, साथ ही चैनल, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिले और साथ ही साथ मैं आपको और ज़्यादा एफिशिएंटली चीज़ों को प्रोवाइड कर पाऊँ। Thank you so much for watching my video. मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।